बहनों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश से जानकारी आ रही है, शाजापुर जिले से सलमा भी बहन है और उन्होंने एक मैसेज भेजा है। मानदेय में दरअसल वहां पर कटौती की गई है और ये जो मानदेय में कटौती की गई है वो बहनों के हड़ताल की वजह से की गई है। आप देख सकते हैं शाजापुर जिले का जनवरी का जो मानदेय आया है वो शाजापुर जिले में मजदूर संघ की हड़ताल के छह दिन के पैसे काटे गए हैं। उन्नीस सौ पैंतीस रुपया काटा गया है, आठ हजार पैंसठ रुपया ही इस बार शाजापुर में आप देख रहे हैं कि आए हैं, जबकि शाजापुर जिले में जो हड़ताल में नहीं गए हैं उनके पूरे दस हजार रुपए आए हैं। मानदेय पंद्रह फरवरी को डाल दिया था, लेकिन खाते में सत्रह फरवरी को आया है, यानी पंद्रह फरवरी को खातों में पैसा अंडर प्रोसेसिंग में मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले में लग गया था। वहीं सत्रह फरवरी को ये सक्सेस हुआ है, लेकिन इसमें उन्नीस सौ पैंतीस रुपया की कटौती कर ली गई है, तो आठ हजार पैंसठ रुपया ही आया है, क्योंकि मध्य प्रदेश में दस हजार रुपये मानदेय मिलता है। इधर इसी तरह से एक और समस्या आई है, महेंद्र मालवी जी हैं, सीहोर जिले से आते हैं, तो मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में भी आप देख रहे हैं कि आठ हजार चौसठ रुपया यहां पर आए हैं सत्रह फरवरी को। और नीचे भाई ने लिखा भी है कि भैया सीहोर जिले में इस बार मानदेय आठ हजार चौसठ रुपया आया है, शायद हड़ताल में जो है वो काट लिए हैं। तो जी हां, ऐसा ही है, शाजापुर जिले में भी आप देख रहे हैं कि पैसे कटने की बात सामने आ रही है। तो आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय में बढ़ोतरी तो छोड़ो, अगर बहनें अपने मानदेय के लिए, अपने हक के लिए आवाज उठाती हैं तो उनको दबाने के लिए सरकारें उनका मानदेय में भी कटौतियां कर देती हैं। वहीं आपने अभी हाल ही में दो दिन पहले देखा था मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री आंगनबाड़ी बहनों से किस तरीके से वो बात कर रहे थे, उनका बात करने का तरीका था, और आपने देखा था उन्होंने कहा था कि आपका मानदेय पांच हजार से दस हजार हमने ही किया है। और उसके बाद आपने देखा आंगनबाड़ी बहनों ने उनको रिप्लाई किया था कि दस हजार से बीस हजार मानदेय भी आप ही को करना है। लेकिन इन, इन सब चीजों को वहां पर आपने देखा जिस तरीके से, उसके अलावा एक ये दूसरी छवि आप देख रहे हैं जो कि हड़ताल करने के कारण बहनों का मानदेय वहां पर काट लिया गया। खैर, अब चलते हैं आगे, और भी जानकारियां आप सबको देनी है। आज तबीयत थोड़ा हमारी खराब है, जिस वजह से हो सकता है वीडियो में आपको उतना अच्छा हम बोल करके ना समझा पाए। इधर देखिए सरोज शर्मा बहन है, बिजनौर से आती हैं। इन्होंने आंगनबाड़ी प्रमोशन को लेकर के अपनी आवाज को उठाया है। उन्होंने कहा कि भैया जी नमस्ते, मेरा नाम पहली लिस्ट में था पर अब जो लिस्ट आई है उसमें नहीं है, और मेरी जगह जिस वर्कर का नाम आया है वह मुझसे दो साल बाद की नियुक्ति वाली हैं। मैंने जन सुनवाई पर भी शिकायत की है। सरोज शर्मा हैं ये, और आप देख सकते हैं बिजनौर जिले से आती हैं, नूरपुर इनका ब्लॉक है।
इन्होंने एक ऐसे लेटर भी लिखा और शिकायत भी ऑनलाइन की है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से एक ये समस्या इनके सामने आई है। माननीय मुख्यमंत्री जी को उन्होंने अलग से लेटर भी लिखा है और अपनी जो भी समस्याएं हैं पदोन्नति से जुड़ी हुई उसको उन्होंने वहां पर जिक्र किया है। उनका कहना है कि विभाग इस बारे में जांच करे, आंगनबाड़ी प्रमोशन में हो रही धांधली पर अंकुश लगाया जाए। इधर एक और बहन है, इनका भी जो है कहना है और ये गाजियाबाद से आती हैं। आइए दिखाते हैं इनकी क्या समस्याएं हैं। इन्होंने कहा है कि प्रार्थना पत्र शीघ्र जो है भेजना आवश्यक है, इसलिए भेज रही हूं। मे, मेरा मैटर आंगनबाड़ी सुपरवाइजर प्रमोशन से संबंधित है। मेरी नियुक्ति उन्नीस सौ बानवे में आंगनबाड़ी पद पर हुई थी। मेरी शैक्षिक योग्यता एमए है, high school second division, intermediate second division, BA third division में जो है यहाँ पर और एमए यहाँ पर थर्ड डिवीजन में। मेरी नौकरी का कार्यकाल लगभग 30 वर्ष है। 2017 और 2022 की प्रमोशन लिस्ट में मेरा नाम था, लेकिन 2023 की लिस्ट में मेरा नाम नहीं है। माननीय महोदय, मैं जनरल कैटेगरी से हूं और मेरी जन्मतिथि यहां पर अड़सठ शायद उन्होंने बताई है और 2023 की लिस्ट में जब मेरा नाम नहीं आया तब मैंने गाजियाबाद के जो डीपीओ हैं उन मैडम से फोन पर बातचीत की और डीपीओ मैडम ने मुझसे कहा कि राधा गुप्ता, यहां पर नौ लड़कियों की लिस्ट ऑनलाइन आई थी और वापस चली गई। मैडम ने मुझसे कहा कि जिन लड़कियों के नाम आए थे उनका सत्यापन हो चुका है। मुख्य विषय यह है कि जिन नौ लड़कियों की लिस्ट आई थी उसमें से दो लड़कियां 2017 की हैं, बाकी की सात लड़कियां बिल्कुल नई हैं। इन नई लड़कियों ने 2017 में फॉर्म भी नहीं भरा प्रमोशन के लिए, फिर इनका नाम 2023 के लिस्ट में कैसे आ गया, मेरा नाम क्यों नहीं आया? माननीय महोदय जी, जबकि हमारे कार्यालय में बार-बार यह कहा जा रहा था कि 2017 में जिन्होंने फॉर्म भरा है उनका ही प्रमोशन होना है। माननीय मुख्यमंत्री जी, मेरी आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि प्रमोशन की इस प्रक्रिया में गलती हुई तो क्यों हुई है और कहां हुई है, जांच कराने की कृपा करें। राधा गुप्ता, और यहां पर 8.1 ऐसे उन्होंने लिखा, लाल कार्टर गाजियाबाद, इस तरीके से एक उन्होंने समस्या भेजी। तो आप देख रहे हैं जगह जगह कार्यकर्ताओं जो कि पात्र हैं उनके नाम हटाए गए हैं, नए नाम ऊपर से आए हैं और जिस कारण से आप देख रहे हैं हर जिले में चोरी चोरी चुपके चुपके यहां पर सत्यापन कराए जा रहे हैं। कार्यकर्ता बहनों को कोई सूचित नहीं किया जाता है, जिनका नाम ऊपर से भर करके आ गया, जो अलग से जोड़ दिए गए या जैसे भी हैं, बस उनको ही चुपके से बुला करके सत्यापन होकर के सब हो रहा है। अब एक बात बताओ, अगर प्रक्रिया पारदर्शी है, अगर धांधली नहीं है, तो फिर चीजें पारदर्शिता के साथ में क्यों दिखाई नहीं जाती? यहां पर चुपके चुपके सारी चीजें क्यों कराई जा रही हैं? तो कहने का तात्पर्य यही है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, जिसी पर लीपापोती के चक्कर में सभी बहनों को अंधेरे में रख करके चुपके चुपके ये कार्य कराए जा रहे हैं। काफी जो है पढ़े लिखे लोगों का यह कहना है कि नई लिस्टें आएंगी उसमें नाम आ जाएगा, फाइनल लिस्टें आएंगी उसमें नाम आ जाएगा। अरे भैया, सत्यापन आज हो रहे हैं, अगर इन सत्यापनों से ही उनका नाम गायब हो गया है तो फाइनल लिस्ट में उनका नाम क्या उड़ करके आ जाएगा?
खुद से सोचिए जरा, जो अभी उनको बाहर कर दिया गया और नए नाम फिर ये जुड़ गए तो कैसे जुड़ गए, क्यों जुड़ गए, सवाल ये उठता है। और <clears throat> जो सत्यापन हो रहे हैं वो इतनी चोरी चुपके क्यों कराए जा रहे हैं कि बाकी लोगों को सूचित नहीं करना है? तो गोपनीयता ऐसी भी क्या गोपनीयता है? क्या कोई बड़े वो वो हो रहे हैं, वो क्या कहते कहे जाते हैं, कोई बहुत बड़ा जो है मान लीजिएगा कोई कागजात है जिन पर जो है दो देशों के बीच की आपसी संबंध हो या बातचीत हुई हो, उनको समेट करके उसमें रखा गया है। यानी कहने का मतलब होना तो प्रमोशन है। अब इसमें भी इतनी गोपनीयता, और गोपनीयता ठीक है, लेकिन गोपनीयता की आड़ में जो ये चल रहा है ये क्या है? नए लोगों के नाम जुड़ना जो 2017 में अप्लाई तक नहीं किए उन सबके नाम आ जाते हैं, तो ये गलत चीजें हैं। और यहां पर आप देख रहे हो जिनको बुलाना बस उन्हीं को बुला लिया, काम चुपके से हो गया, ये कहां का न्याय है? तो ऐसे में बार बार जगह जगह से बहनें आवाज उठा रही हैं, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। और काफी होनहार लोग जिनका होने को है वो लोग यही सोचते हैं किसी तरह सब पार हो जाए, उनका हो जाए बस। ये उनको ध्यान नहीं है कि जो पात्र कार्यकर्ता है उनका हक उनसे छिन जाएगा, अगर उनका सत्यापन नहीं होगा तो फाइनल लिस्ट में उनका नाम कहां से उड़ के आ जाएगा। तो कृपया इस बारे में भी सोचो। और इस तरह से जो कहना कि प्रमोशन में बाद में फाइनल लिस्ट में नाम आ जाएगा, कैसे आ जाएगा भाई, किस आधार पर आप कह रहे हैं आ जाएगा? तो ये चीजें गलत है। ये उनको सिर्फ अंधेरे में रखना है कि आज का ये समय बस बीत जाए, जो भी ये चोरी चोरी चुपके चुपके सब हो रहा है, ये किसी तरीके से समय बीत जाए। तो इसी तरीके से बहुत सी बहनें बहुत ज्यादा परेशान हैं। काफी बहनों ने अपने वहां से अपने लिस्टों में भी जो जिक्र किया है, जो लिस्ट रख करके बैठी है। सात नंबर पर इसमें एक जो बहन थी आपको दिखाना चाहेंगे, ये सरोज शर्मा, जिनका अभी मैटर जो उनका कहना था जनरल कैटेगरी से थी अभी एक बहन के कहने से पहले। अब देखो इनके भी अंक कोई खराब नहीं, ये हाई स्कूल दो अंक, इंटरमीडिएट दो अंक, ग्रेजुएशन में तीन अंक, पोस्ट ग्रेजुएशन में भी तीन अंक। बताओ इतनी अच्छी मेरिट। उसके अलावा उन्नीस सौ इक्यानवे की इनकी जो है वो थी, क्या थी, डेट ऑफ बर्थ थी, ए, नहीं ज्वाइनिंग थी, अब समझ रहे हैं। लेकिन इनके जिले में जो ये नाम है जो पहले आए थे वो सब इक्यानवे के आए थे। तो कहने का तात्पर्य है जो थे वो तो ठीक है, जो है जिनका पहले भी था सत्रह में अभी भी है, जिनका रियल में सब चल रहा है वो ठीक है। और लेकिन जो ये नए नाम जुड़ रहे हैं जिनका पहले नामो निशान नहीं था, ऐसा क्यों हो रहा है? ये चीजें गलत है कि नहीं है? तो सोचिए इस बारे में। बहुत सी बहनें हर जगह से समस्याएं भेज रही हैं, बहुत ज्यादा परेशान है। ये देखो, सेवा में माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश लखनऊ को बहनों ने एक ये सूचना अपना भर करके पूरा भेजा है। प्रार्थनी सरोज शर्मा है, वाइफ ऑफ भानु प्रकाश, विकास खंड इनका नूरपुर है, जनपद इनका बिजनौर है। अभी आगे चलते हैं, एक और है, इनका नाम है शीला कासगंज से। इन्होंने कहा सुधांशु भाई राधे राधे भाई, हमारे यहाँ जो है मैं शीला तोमर जो है सिड़पुरा कासगंज से, हमारे यहाँ ब्लॉक से तीन आंगनबाड़ी का सत्यापन हुआ, वह पंद्रह दो दो हजार तेईस को उनको बुलाया। हम लोगों को सत्रह तारीख को पता चला कि हमारे यहाँ सीडीपीओ महोदय संजीव कुमार ने कहा यहाँ कोई सूचना नहीं है। बार बार पूछने पर मना करते हैं, चुपचाप सब कार्रवाई करते रहे, हम लोगों को जानकारी नहीं दी, अब बात नहीं कर रहे हैं। कह रहे हैं दो हज़ार तेईस में जिसकी उम्र पचास से ऊपर है उसे नहीं लिया गया। गलत बात है, ऐसा थोड़ी है। 2017 के आधार पर हो रहा है और मानक 2017 ही रहेगा, 23 का कोई लेना देना नहीं है। इस बात को आप सब ध्यान में रखें। बहुत सी बहनों का ऐसे ही आपने नाम देखा है जो अभी नई लिस्टों में आई हैं। तो 17 मानक था, 17 में सब देखा गया था, उस अकॉर्डिंग चीजें होनी है। अब देखो इनका ज्वाइनिंग उन्नीस सौ बानवे है, जन्म तिथि जो है 70 की है और नाम 2017 की लिस्ट में इनका सबसे ऊपर था। अब हमारा सत्यापन नहीं हुआ, मैं बीए तक के कागज वगैरह लगे थे और हाई स्कूल फर्स्ट, इंटर में सेकंड, इस तरह से जो बीए में जो है बीए सेक्टर है, इस तरह से पता नहीं क्या लिखा है और जो कोई तरीका बताओ इस तरीके से। देखो सुझाव देने के लिए मैंने बहुत बातें कही हैं, जो आपको उचित लगे आप वैसा करें। हमारा काम यहां पर यह नहीं है कि हम आपको सुझाव दें या बहुत कुछ बता देंगे आपको क्या करना है। आपका हक है, आपको लगता है आपके साथ गलत हो रहा, आप ही जानेंगे आपके ब्लॉक में जो आपसे योग्य है कि वो नहीं है, किनका हो रहा है किनका नहीं हो रहा। तो उन चीजों को अपना देखो और थोड़ा अपने स्तर से सोचो और जो भी करना है वो अपना डिसीजन लो। आगे देखेगा ये बन्नूश्री है पीलीभीत से, इन्होंने पीलीभीत में एक आर्टिकल निकला उसके बारे में भेजा कि 12 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सुपरवाइजर की दौड़ में है कि 4 सदस्यीय टीम के सत्यापन के बाद मानकों पर खरी उतरी 12 आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की पत्रावली शासन को भेजी गई है। शासन स्तर से इनकी सुपरवाइजर पद पर पदोन्नति की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। साल 2018 में शासन के निर्देश के बाद 10 साल की सेवा पूरी करने वाली कार्यकर्ता के आवेदन मांगे गए। जिले से 524 कार्यकर्ताओं ने सुपरवाइजर के लिए आवेदन किया था। सभी आवेदन को शासन को भेजा गया। करीब 5 साल बाद शासन ने पदोन्नति की प्रक्रिया शुरू की है। ऐसे में शासन के निर्देश पर जिले में सीडीओ, डीडीओ, डीपीओ और सीडी जो है सीडीपीओ, इनको जांच कमेटी ने आवेदन का सत्यापन किया और इसमें मरौरी, बरखेड़ा, बिलसंडा और जो है यहाँ पर ललौरी खेड़ा, इनके आवेदक वहां पर शामिल थे। जिला कार्यक्रम अधिकारी अरविंद कुमार ने बताया कि 13 लोगों में बिलसंडा ब्लॉक की कार्यकर्ता की डेथ हो गई, जबकि मरौरी ब्लॉक की कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दे दिया। ऐसे में आवेदन की छटनी करते हुए 12 लोगों के नाम जिले से भेजे गए हैं। तो आप देखिएगा इस तरीके से उनका कहना है कि कुछ लोगों की डेथ हो गई, कुछ लोगों ने अपना इस्तीफा दे दिया, इस तरह के भी उन्होंने अपने वहां पर जो है ये बातें कुछ निकल के आ रही हैं। खैर जो है सो है, बाकी आप सब अपने अपने जिलों का संज्ञान लें, अपना देखें, जिसको लगता है उनका हक छिन रहा है तो वो अपने लिए स्वतंत्र हैं, जिस तरीके से भी उनको आवाज उठानी है वो उठा सकती हैं। तो आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कुसुम तिवारी बहन है, गोंडा से आती हैं, जिला कार्यक्रम अधिकारी बाल विकास गोंडा। 17 फरवरी को उनका एक ये लेटर आया, धर्मेंद्र कुमार गौतम जी का ये लेटर है और अपने वहां के सीडीपीओ लोगों को गोंडा में भेजा गया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के द्वारा गर्भवती महिलाओं का वजन ट्रैकिंग रजिस्टर बनाए जाने के संबंध में मैंने कल भी आपसे बात किया था, आज भी मैं बता रहा हूं कि जो गर्भवती महिलाएं हैं इनके संबंधित एक रजिस्टर बनाया जाएगा, उसको बना लो और उसमें ये सारी चीजों को ध्यानपूर्वक आपको देखना है। कल भी मैंने बात किया था तो बार बार आपको कॉलम बताने की आवश्यकता नहीं है, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एक और मैटर है हरियाणा से, 16 तारीख को लघु सचिवालय में आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर यूनियन की मीटिंग कराई गई।
सुनीता जी की अध्यक्षता में मीटिंग कराई गई और यूनियन की प्रदेश अध्यक्ष जो है, जो छोटे लाल गहलोत जी हैं, तो उन्होंने जो है सभी ब्लॉकों के छोटा जो है लिखा गया गहलावत, जिसमें सभी ब्लॉकों के प्रधानों ने भाग लिया है और सभी ने अपनी अपनी समस्याओं के बारे में अवगत कराया। पोषण ट्रैकर का कार्य ना कराया जाए, वर्कर के ऊपर मानसिक दबाव ना बनाया जाए, माननीय उच्च न्यायालय की अवहेलना ना की जाए और 29 दिसंबर 2021 को सरकार के साथ हुए समझौतों को तुरंत प्रभाव से लागू किया जाए। सितंबर माह का जो है मूल्य सूचकांक से उनको जोड़ा जाए, ईंधन पिसाई का पैसा भी हर महीने दिए जाए, सिलेंडर की सप्लाई विभाग द्वारा की जाए, इसकी सुविधा नहीं दी जाए तब तक कच्चा राशन बांटने की अनुमति दी जाए, कार्यकर्ताओं के जो खाली पद हैं उन पर पदोन्नति की जाए और वर्कर से सुपरवाइजर की भर्ती पर 50 परसेंट के हिसाब से बिना शर्त लागू किए जाएं और वर्दी भत्ता 2000 दिया जाए, फ्लेक्सी फंड का पैसा दिया जाए, आंगनबाड़ी केंद्रों को बढ़ा हुआ किराया तुरंत दिया जाए, आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर के लिए गर्मी सर्दी का अवकाश भी लागू किया जाए। ऐसे ही तमाम <coughs> जो है यहाँ पर मांगे हैं। साथ ही साथ जो है यहाँ पर उनका कहना है कि वर्कर और हेल्पर का मानदेय केंद्र सरकार और हरियाणा सरकार का एक साथ ही दिया जाए, वर्करों को जो है एडिशनल चार्ज का 50 परसेंट पैसा दिया जाए, यानी जो अतिरिक्त भार दिया गया है आंगनबाड़ी सेंटरों का तो उसका भी पैसा उनको दिया जाए, क्योंकि जब जितना काम उतना पैसा। सरकार कहती है नो वर्क नो पे, तो भाई एक्स्ट्रा वर्क का एक्स्ट्रा पे तो गवर्नमेंट को देना चाहिए। अब आगे देखिएगा, यहां पर ऐसे ही चीजों को बहनों ने वहां पर अपना उठाया है। बाकी आपको आगे कुछ और दिखाना चाहेंगे। ये दिशा मार्ग में एक ये आर्टिकल भी आप देख सकते हैं, हरियाणा का निकला है। दिशा मार्ग में विपिन लूथरा का ये लेख है। महिला एवं बाल विकास विभाग निदेशक महोदय के साथ आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर यूनियन रजिस्ट्रेशन नंबर 1203 संबंधित भारतीय मजदूर संघ की बैठक हुई। तो आप देख सकते हो यहाँ पर बैठक कराई गई, ज्ञापन सौंपे गए। इस तरह से एक ये मैटर हरियाणा से भी निकल करके आ रहा है। अब चलते हैं आगे, एक जानकारी आ रही है यहाँ पर कार्यकर्ता बहनें हैं, प्रशिक्षण इनका 22 तारीख को लगा है जनपद सभागार कक्ष जो है गौरीहार वगैरह में। आंगनबाड़ी बहनों आप देखना, एक दिवसीय आपका सेक्टर स्तरीय रिफ्रेशर प्रशिक्षण कराया जाएगा, जिसमें यहाँ पर जो रेवना हो या रवना हो, जो भी हो, रेवना ही आपका शायद आंगनबाड़ी केंद्र का नाम होगा। सरोज अहिरवार हैं, गौरीहारी से सुनीता हैं और जो है गहबरा से जो है रामेंद्री वगैरह चौबे हैं। तो नाम बताने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि काफी नाम दिए गए हैं, यहाँ पर चौसठ नाम है। तो हम इस जानकारी को पीछे छोड़ते हैं। सबनम बहन है छतरपुर से, तो छतरपुर का ही मैटर है। यह संध्या बहन है गोरखपुर से, आंगनबाड़ी केंद्र की मूलभूत सुविधाओं का होगा मूल्यांकन, इसके बारे में भी एक आर्टिकल प्रकाशित हुआ है लखनऊ से। तो जो आंगनबाड़ी केंद्र है उनमें मूलभूत सुविधाएं जैसे कि वहां फर्नीचर हो गया, केंद्र की रंगाई पुताई हो गई, रसोई घर का जो भी कार्य है वो हो गया, फर्नीचर हो गए, ब्लैक बोर्ड हो गए, यानी जो मूलभूत सुविधाएं हैं तो 18 बिंदुओं की वहां पर जांच कराई जाएगी, जिनमें कि शौचालय भी शामिल है, पेयजल है, बिजली है, ब्लैक बोर्ड है, फर्नीचर है, रंगाई पुताई है, रसोई घर है। इन सबका निरीक्षण किया जाएगा और फिर रिपोर्ट भेजी जाएगी। कमी अगर मिलती है तो अलग अलग विभागों में चल रही विभिन्न योजनाओं से उसको दुरुस्त कराया जाएगा। जैसे जल की समस्या तो नल जल योजना चलती है, उसके थ्रू कराया जाएगा। तो यानी जो जो योजनाएं चल रही हैं उन्हीं के थ्रू फिर इन चीजों का कार्य कराया जाएगा। मुख्य सचिव ने सभी मंडलायुक्त और जिलाधिकारी को आंगनबाड़ी केंद्र का मूल्यांकन कराने के निर्देश दिए हैं और प्रदेश सरकार आंगनबाड़ी केंद्रों को प्री प्राइमरी स्कूल की तर्ज पर विकसित कर रही है। इनमें छह वर्ष तक के बच्चे आते हैं। मिशन सक्षम आंगनबाड़ी पोषण 2.0 की गाइडलाइन के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों की अवस्थापना सुविधाओं को बेहतर किया जाता है। इसी के तहत प्रदेश सरकार प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्रों में 18 मूलभूत सुविधाओं का मूल्यांकन भी कराने जा रही है। सबसे पहले तो मानदेय में बढ़ोतरी की जो जानकारी है वो मध्य प्रदेश राज्य से आ रही है। भोपाल में एक ये आर्टिकल आज प्रकाशित किया गया है कि पौने दो लाख आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को मिलेगा बढ़ा हुआ मानदेय। भोपाल से ये खबर है। मध्य प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों, आप सबको बता दें कि मध्य प्रदेश में कार्य करने वाली आंगनबाड़ियों में कार्यरत पौने दो लाख आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका के मानदेय में वृद्धि सरकार करने जा रही है। कार्यकर्ताओं के पंद्रह सौ रुपए और सहायिकाओं के सात सौ पचास रुपए बढ़ाए जाएंगे। तो बहनों, ये पैसा कोई नया नहीं बढ़ रहा है। पिछली बार जो पंद्रह सौ का जब सब राज्यों में बढ़ा था केंद्र सरकार का पैसा, तो उस समय मध्य प्रदेश में यह लागू नहीं हुआ था। वही पैसा लेने के लिए बहनें बहुत ही लंबे अरसे से मांग कर रही थी। अब उसी पैसे को लेकर के यहां पर यह बातें सामने आ रही हैं। यह घोषणा जल्द ही आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की महापंचायत में की जा सकती है। दरअसल केंद्र ने तो यह राशि बढ़ाए जाने की घोषणा कर दी है। राज्य स्तर पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के मानदेय का परीक्षण करके उसमें बढ़ी हुई राशि को शामिल कर दिया जाएगा। इसकी वजह साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर हर ब्लॉक में पेट रखने वाली आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की नाराजगी दूर करना है। तो कहने का मतलब है जो मध्य प्रदेश में बहनों को पंद्रह सौ रुपया आंगनबाड़ी का, सात सौ पचास रुपया सहायिका का, तो वो जो नहीं मिल रहा था, जो कि मोदी सरकार ने बढ़ाया था 2018 समथिंग में, तो उसी पैसे को लेकर के अब जाकर के मध्य प्रदेश में सरकार इसको देने वाली है, वो भी चुनाव के पहले। तो इसीलिए यहां पर ये संकेत सामने आ रहे हैं। महेंद्र मालवीय जी हैं सीहोर से, उन्होंने भी इसी तरीके का एक आर्टिकल भेजा है जो कि आप देख सकते हैं। आंगनबाड़ी महापंचायत में हो सकती है घोषणा, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का मानदेय पंद्रह सौ, सहायिका का सात सौ पचास रुपया बढ़ेगा। तो ये पॉलिटिकल रिपोर्ट भोपाल से एक ये प्रकाशित की गई। साथ ही आप लोगों को पता है अभी पिछला जो मैंने दिखाया वो सलमा भी बहन है भोपाल से, वो तो आती है शाजापुर से, लेकिन भोपाल की एक न्यूज को उन्होंने भेजा है। अब देखिएगा, राज्य सरकार पौने दो लाख कार्यकर्ताओं का मानदेय बढ़ाने वाली है, जिसके बारे में ये आर्टिकल सामने आया। 2018 में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता का मानदेय पचपन सौ रुपए से बढ़ा करके सात हजार रुपए कर दिया गया था, लेकिन यह बढ़ा हुआ मानदेय सिर्फ तीन महीने में ही मिला, इसके बाद बंद कर दिया गया। अभी इतना मानदेय मिल रहा है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को राज्य सरकार की ओर से पचपन सौ रुपया, जो कि मध्य प्रदेश सरकार देती है। पैंतालीस सौ रुपया केंद्र में मिल रहे हैं। इस तरह दस हजार रुपया मानदेय मध्य प्रदेश में आंगनबाड़ी को और सहायिकाओं को पांच हजार रुपया मिल रहे हैं। इसमें से पैंतीस सौ रुपया राज्य का और पंद्रह सौ रुपया केंद्र सरकार के हैं। नए प्रस्ताव के अनुसार कार्यकर्ताओं का मानदेय दस हजार से बढ़ा करके ग्यारह हजार पांच सौ रुपया हो जाएगा। सहायिकाओं का पांच हजार से बढ़कर के पांच हजार सात सौ पचास हो जाएगा। तो ये मध्य प्रदेश में तब होगा जब बहनों को पंद्रह सौ जो कटा हुआ पैसा था वो जब मिलने लग जाएगा। अब इसी के संकेत सामने आ रहे हैं। कई बार मध्य प्रदेश में ऐसी बातें सामने निकल करके मीडिया के सामने पहुंची हैं। इधर बात करते हैं अगली एक जानकारी की। अनामिका सिंह जी हैं जो कि आईएएस हैं, सचिव हैं, और उन्होंने एक ये लेटर अपना अनामिका सिंह जी ने जारी किया है पंद्रह फरवरी को। उन्होंने लिखा कि अवगत कराना है कि सचिव महिला बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली के पत्र संख्या जो कि सत्रह एक दो हजार तेईस द्वारा अप्रैल 2022 से प्रदेश के आकांक्षात्मक जनपदों में 14 से 18 आयु वर्ग की किशोरी बालिकाओं को योजना का लाभ दिए जाने के लिए किशोरी बालिकाओं के लिए योजना एसएजी उसको संशोधित किया गया। भारत सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार पोषण ट्रैकर पर पंजीकृत व आधार सत्यापित बालिकाओं को ही योजना से आच्छादित किया जाएगा तथा पोषण ट्रैकर में निर्धारित संकेतकों पर रियल टाइम मॉनिटरिंग भी की जाएगी। तो किशोरी बालिकाओं को विभिन्न विभागों जैसे कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, कौशल विकास, शिक्षा तथा खेल एवं युवा कल्याण, कन्वर्जेंस से गैर पोषण मद की सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। भारत सरकार के उक्त पत्र के साथ संलग्न विवरण के अनुसार प्रदेश के आठ आकांक्षात्मक जनपदों में कुल चिन्हित दी, दी गई हैं तीन लाख सत्ताईस हजार पांच सौ सोलह किशोरी बालिकाओं के सापेक्ष इकतीस बारह बाईस को पोषण ट्रैकर पर पंजीकृत संख्या एक लाख उनसठ हजार नौ सौ साठ के सापेक्ष कुल एक लाख बत्तीस हजार चार सौ छाछठ किशोरी बालिकाएं आधार सत्यापित हैं। इस प्रकार जनपदों के द्वारा चिन्हित कुल तीन लाख सत्ताईस हजार पांच सौ सोलह किशोरी बालिकाओं के सापेक्ष चालीस दशमलव चार पांच परसेंट आधार सत्यापित हैं, जबकि यहां पर चौदह से अठारह वर्ष की चिन्हित शत प्रतिशत बालिकाओं को पोषण ट्रैकर पर आधार सत्यापन के लिए बाल विकास सेवा पुष्टाहार के पत्र संख्या दिया गया है ग्यारह ग्यारह बाईस का, और एक और है ग्यारह ग्यारह बाईस का। ऐसे काफी लेटरों का यहां पर जिक्र किया गया। बाकी आगे देख सकते हैं, इसमें बोला गया कि जनपद बहराइच में यहां पर देख सकते हैं बहत्तर हजार छह सौ पैंसठ चिन्हित किशोरी बालिकाओं के सापेक्ष पोषण ट्रैकर पर इक्कीस हजार तीन सौ साठ किशोरी बालिकाएं पंजीकृत हैं और अठारह हजार पांच सौ तैंतालीस किशोरी बालिकाओं का आधार सत्यापन हुआ है, जो चिन्हित किशोरी बालिकाओं का मात्र पच्चीस दशमलव पांच दो परसेंटेज है, अर्थात प्रदेश के औसत से काफी कम है। तो यहां पर बोला गया कि जनपद बहराइच में चिन्हित चौदह से अठारह वर्ष की किशोरी बालिकाओं को पोषण ट्रैकर पर पंजीकरण और आधार सत्यापन का कार्य एक सप्ताह के अंदर पूर्ण कर लें। अनामिका सिंह जी ने यह लेटर भेजा था, जिसी के संबंधित जिलाधिकारी महोदय जो बहराइच के हैं, उन्होंने 16 तारीख को अपने यहां पर दिनेश चंद्र जी ने एक लेटर जारी कर दिया और 14 से 18 वर्ष की जो किशोरी बालिकाएं हैं उनका पोषण ट्रैकर पर आधार सत्यापन के बारे में आप देख सकते हैं कि बोला गया है, अवगत कराया गया। अब ले चलते हैं आगे, आपको बता दें इस जानकारी को प्रेमा देवी बहन है, बहराइच से ही आती हैं और उन्होंने अपने जिले का मामला ऑल इंडिया को भेजा है। ऐसे ही अगर हम बात करें चंद्रावती जी की, जो कि बहराइच से आती हैं, उन्होंने भी अपने वहां से एक ये लेटर भेजा है जो कि बाल विकास परियोजना अधिकारी हुजूरपुर जो कि बहराइच में पड़ता है, वहां से खंड विकास अधिकारी जो हुजूरपुर के हैं बहराइच में, उनको 17 फरवरी को यह लेटर भेजा गया है। और आपको बता दें कि सादर अवगत कराना है कि बाल विकास परियोजना हुजूरपुर जनपद बहराइच में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों पर लाभार्थियों को माह जनवरी 2023 के लिए चना दाल, गेहूं दलिया और सोयाबीन तेल ये प्राप्त कराने हेतु नेफेड के द्वारा तीनों राशन की आपूर्ति कराने के उपरांत परियोजना कार्यालय से स्वयं सहायता समूह को चना दाल और सोयाबीन तेल प्राप्त कराने के लिए 20 दो 2023 से 22 दो 2023 तक की तिथियां निर्धारित की गई हैं। तो यहां पर उनका कहना है कि ब्लॉक मिशन मैनेजर को उक्त दिवसों में ही कार्यालय बाल विकास परियोजना सह गोदाम हुजूरपुर से चना दाल, गेहूं दलिया और सोयाबीन तेल ये प्राप्त करवाने के लिए निर्देशित करें। और जो है यहां पर इनका कहना स्वयं सहायता समूह को प्राप्त कराई गई चना दाल, सोयाबीन तेल और गेहूं दलिया की मात्रा को अगले कार्य दिवस में संबंधित ग्राम पंचायत की आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्ती को प्राप्त कराने और राशन उठान करने वाले स्वयं सहायता समूह का सत्यापन करने हेतु संबंधित को निर्देशित करने का कष्ट करें। यहां पर जो है सह गोदामों को फरवरी 2023 की आपूर्ति हेतु शीघ्र अतिशीघ्र खाली करवाया जा सके, जो कि पच्चीस दो दो हजार जो है तेईस को आने की प्रबल संभावनाएं हैं। तो जनवरी का जल्द से जल्द जो है उनको वितरण कराया जाए, उनको पहुंचाया जाए। उसके बाद फरवरी का भी 25 को आ जाएगा, 25 फरवरी में ही। तो आप देख सकते हैं यहां पर आगे चलते हैं और आपको बताते हैं। एक ये मैटर सामने आया जो कि आप देख सकते हैं बाल विकास परियोजना अधिकारी शहर ललितपुर से के लेटर है पंद्रह दो दो हजार तेईस का, पत्रांक संख्या सी जो है यहां पर 21 पड़ी हुई है। समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिकाएं जो केंद्र संचालित करती हैं शहर परियोजना में, उनके लिए बोला गया कि सभी को अवगत कराना है कि बाल विकास परियोजना शहर के आंगनबाड़ी केंद्र में किराए के भवन में संचालित होते हैं, उनके किराए की राशि सात सौ रुपया प्रति माह बीस बाईस दो हजार यहां पर लिखा गया, ऐसे ही लिख करके दिया गया। तो ये इनका जो वित्तीय वर्ष है 2022 से 23 की बात हो रही है, उसमें भवन स्वामी के खाता संख्या में स्थानांतरित की जानी है। जिन आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के केंद्र किराए के भवन में संचालित होते हैं, वे सभी संबंधित भवन स्वामी के हस्ताक्षर के साथ हलफनामा जो है वो अपना बाल विकास परियोजना कार्यालय शहर में दो दिन के अंदर सत्रह तक जो है जमा करना सुनिश्चित करें। तो इसके बारे में यहां पर बोला गया। तो समय सीमा दी गई जो कि काफी लेट हमारे पास लेटर पहुंचा है। लक्ष्मी जी हैं, ललितपुर से आती हैं, उन्होंने जानकारी ऑल इंडिया को भेजी है। ऐसे ही बात करते हैं संगीता देवी की, जो कि गाजीपुर से आती हैं और गाजीपुर से एक कार्यालय से एक ये ज्ञाप जारी हुआ है। पत्रांक संख्या इक्कीस पचासी है, सत्रह फरवरी का ये लेटर है जिला कार्यक्रम अधिकारी महोदय गाजीपुर का। अब ऐसे में अगर आप यहां पर ध्यानपूर्वक देखें तो शासनादेश संख्या ये सब दर्शाई गई है। दो फरवरी का लेटर का बात किया गया है, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों का जो प्रमोशन हो रहा है उसी से जुड़ा हुआ ये मामला है, तो उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के काम यहां पर होने हैं। तो आपको बता दें कि उक्त समिति के अध्यक्ष में मुख्य विकास अधिकारी महोदय के द्वारा अभिलेखों के सत्यापन के लिए 21 फरवरी को 11 बजे समस्त आंगनबाड़ी की व्यक्तिगत उपस्थिति में उनके समस्त अभिलेखों की जांच सत्यापन प्रक्रिया कराई जाएगी। तो यहां पर आप देख सकते हैं शासनादेश के अंतिम पैरा में निर्धारित तिथि को अपने परियोजना की आंगनबाड़ी का समयबद्ध अभिलेखों का सत्यापन करने का जो है यहां पर महत्व जो है भूमिका निर्धारण किया गया है। उक्त प्रक्रिया सूचितापूर्ण एवं पारदर्शी रूप से आंगनबाड़ी को सूचित कर समय से समिति के समक्ष जो है आमंत्रित करने का उत्तरदायित्व आपका है। तो अब समझ में यह नहीं आता है जिस पारदर्शिता की बात हमारा विभाग कर रहा है, क्या वो पारदर्शिता हो रही है? क्योंकि अगर चुपके चुपके जिन जिन बहनों के बस ऊपर से नाम आ गए उन्हीं को बस बुला करके सत्यापन हो रहे हैं, तो ये कैसी पारदर्शिता? काफी बहनें सवाल उठाती हैं कि उनके जिलों में कई कई जगह तो नाम अलग से जुड़ गया, जो सत्रह में शामिल ही नहीं थे, ना ही मास्टर डेटा में कभी शामिल हुए, तो ऐसे में वो नाम कहां से आ गए? तमाम सवाल उठने के बावजूद भी लोग अपनी अपनी तरह तरह की बातें कर रहे हैं। जिनका होना है उनको ये उम्मीद है कि कहीं भर्ती लटक ना जाए, कोर्ट के चक्कर न काटती रह जाए, तो इस चक्कर में उनका यह मानना है कि जो हो रहा है उसको होने दीजिए, वहीं जिसका हक जा रहा है वो अपना हक पाने के लिए काफी परेशान हो रहा है। तो ऐसे में विभाग को चाहिए था कि चीजों को थोड़ा और स्पष्टता लाएं, जो हो रहा है उसको सार्वजनिक करें। जैसे कि जिनका सत्यापन हो रहा है उनके अंक भी नहीं दर्शाए गए, किसके कितने अंक बने हैं, क्या हुआ है। तो ऐसे काफी बहनें हैं जिनका यह मानना है कि उनके अंक ज्यादा हैं जिनका सत्यापन हो रहा है उनसे, उनकी जो ज्वाइनिंग है वो भी उनके पहले की है, जो नाम आ गए उनमें काफी लोग ऐसे हैं जो बाद के हैं उनसे, और फिर भी उनका नाम गायब है। तो तरह तरह के अपने सवाल उठ रहे हैं, जिनको लेकर के मैं यही कहना चाहूंगा कि जिनके पास सच है वो अपना आगे बढ़ें और जो फर्जी में सवाल उठा रहे हैं वो अपना फर्जी जो सवाल उठाना बंद करें। तो यहां पर ये चीजें, और विभाग भी थोड़ा अगर इसमें ध्यान दे और चीजों को कंफर्म कर दे कि किस बेस पर क्या चीजें कैसे कराई जा रही हैं, तो उठने वाले सवाल भी बंद हो जाएंगे और जो पात्र बहनें होंगी उन्हीं को उनका लाभ मिलेगा।